एक गांव में पास में ही एक नदी थी, जिसे लोग भूतिया नदी कहते थे। शाम के बाद वहां जो भी पानी पीने जाता वह वापस नहीं आता। एक दिन उस गांव में एक व्यापारी रहने आया। वहां उसकी मुलाकात एक रामू किसान से हुई। रामू किसान ने उसे गांव के बारे में सब बताया, लेकिन उस नदी के बारे में बताना भूल गया। दूसरे दिन रामू किसान ने उस व्यापारी की मुलाकात बाकी गांव वालों से कराई। कभी-कभी वह व्यापारी काम से लौटकर उस नदी के पास टहलने आता। एक शाम जब वह वहां नदी किनारे टहलने आया तो उसने तेजी से एक मगरमच्छ को अपनी ओर आते देखा, जिसे देखकर वह बड़ी तेजी से गांव की तरफ भागा। रास्ते में उसे रामू किसान मिला, जिसे उसने सारी बात बताई। रामू किसान ने कहा, मैं तुम्हें बताना भूल गया था, वह एक भूतिया नदी है। वहां शाम को जो भी कोई जाता फिर वह वापस नहीं आता। लेकिन उस नदी में मगरमच्छ क्या कर रहा है, उसे तो हमने कभी देखा नहीं। इसका मतलब है मगरमच्छ ही सबको मारकर खा जाता है, जो भी उस नदी के पास शाम को पानी पीने जाता या टहलने जाता। अगले दिन रामू किसान सभी गांव वालों को लेकर उस नदी के पास गया। मगरमच्छ सभी गांव वालों को आता देखकर छुप गया। सभी गांव वालों ने मिलकर उसे नदी से बाहर निकाला और वहां से भगा दिया। उसके बाद सब खुशी-खुशी उस गांव में रहने लगे। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अगर हम मिलकर बिना डरे किसी मुसीबत का सामना करते हैं तो हम उससे छुटकारा पा सकते हैं।